इस वक्त हम घड़े हैं कोटा के प्रानी किस्ट उप्जमन भी है जहां लर्सन प्याज की थोग माल को बेचा जाता है हमारे साथ कुछ वेपारी हैं जिनसे माल बात करेंगे कि प्याज के जो है क्या भाव चल दे हैं हमां सार वेपारी नफीज गी है इनसे जानते हैं किसना क कि अब हमारे यहां पर भाउन अगर से माल आ रहा है वह नाशिक कि से आरा है और गुच्ट राज्थान में शीकर से माल आ रहा है तो बारा तेरा रूपार उसके बाइने बाद हमारे यह की लोकल प्याज चलु दिश्ट कर दोब हमारे राजस्थान एंपी के आसपास के गाउं के आती है तो उस टाइम हो सकता है बजार कुछ कम हो जाए अभी तो 18-19 रुपे के बजाया जल रहे है और कुछ कभी-कभी एसी भी खबरे आती है गोर्मेंट ने एक्सकोड पूला है तो उसकी हवाँ में भी बजार कही बार सब्सक्राइब को जारी करें लोगों पता चले कि एक खुला है या नहीं खुला है हवाँ में बजार पीज होने की वज़े से लोगों को काफी नुक्सान उठाना पड़ता है जैसे अभी पिछले आपके बजार 20-20 रुपे दे आज के और अभी वापन 17-18 रुप होगे औ हमारे बंडी की शनिवार को बजार 20-21 रुपे थे जो आज आज इसकी दिए 16-17 रुप में कोई माल को लेने वाला जी था बजार दाउन है पेले की शनिवार की अबेक्षा आज कितने नहीं किस उतका जो है प्याज मार्गेट मारा का है बाहु नगर का रहा है नाशिक का अब हमारे शीकर रायसान की पास में इस बात्चेत करते हैं प्याज और लर्सन के थोग वेपार ही है जी बताएं सरो अब इस चाएम का माल आ रहा है क्या कि आ रहा है तंड만 है कि अवकशत के आ रहा है यह जानकं कर आज सबहे बजार हैंगर नहीं आज करीप ऑर्रहा तेरा गाडिया बंदीत पोलबैंद आमपार क्युक्त करेना और लोकल जो प्याज रहेगा उसके और बहुत कम मुवीज़ा है जैसा कि वेपाडी ने बता है कि जो अभी जो प्याज आ रहा है वहाँ से आ रहा है थोरिद नुबाद जो है लोकल इस्तर प्याज आने लेगेगा तो बहुत जारा गिरेंगे